नमस्कार, हिंदी साहित्य वार्ता में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों Hp lt TET की अगर आप तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाला लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, क्योंकि इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं LT TET से संबंधित 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपको इस तरीके का बेहतर कंटेंट यहाँ पर हमेशा मिलता रहता है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। एंड सबसे पहले हम देखते हैं प्रश्न संख्या एक से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर प्रश्न है, देखिए, जनमेजय का नागयज्ञ किसकी नाट्य रचना है? तो सिंपल सा प्रश्न है, देखना जितने भी प्रश्न यहाँ पर रखे गए हैं ये प्रीवियस ईयर पेपर में पहले भी पूछे गए हैं और इसी के अनुसार आपको पेपर का थोड़ा सा आइडिया भी हो जाएगा और कहीं ना कहीं हो सकता है कि ये हमारा अभी वाले LT TET के लिए जो 2022 में होने जा रहा है उसके लिए आखिरी वीडियो हो सकता है। मे बी एक वीडियो आपको कल सुबह तक अगर मिल जाए तो अच्छी बात है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि कल के दिन आपको कोई ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत है। आपको बस अपनी तैयारियां जो आपने अभी तक की हैं उन्हीं के अनुसार अपना काम करते रहना है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर होना चाहिए, देखिए जनमेजय का नागयज्ञ किसकी नाट्य रचना है, तो ये जयशंकर प्रसाद का नाटक है। इसके बारे में आपको थोड़ा सा याद रख लेना है। जितने भी नाम यहाँ पर और हैं इनके नाटकों को भी आप एक बार जरूर देखें। तो आज हम चलते चलते इन प्रश्नों को देखने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, देखा देखिए विद्यापति को विपसी गांव किस शासक ने उपहार स्वरूप प्रदान किया था, जो विपसी गांव रहा। तो कई बार ये आपका प्रश्न ऐसे भी पूछा जाता है, देखना कि विद्यापति का संबंध जो है किस गांव से रहा, बिहार के। तो यहाँ पर आपको याद रखना विपसी। तो ये दिया था शिव सिंह ने, और शिव सिंह के लिए इसने कौन सी लिखी थी दोस्तों रचना, वो थी कीर्ति पताका। तो ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है देखना कि शिव सिंह के लिए इन्होंने कौन सी रचना रची, कीर्ति पताका, ये याद रखना है। हालांकि गणेश्वर जो रहे ये भी इनके आश्रय में रहे, देखना इनके आश्रय में रहे मतलब विद्यापति इनके आश्रय में रहे थे, ठीक है। जय सिंह और सुमेर सिंह का संबंध इससे नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, देशज शब्द बताइए। तो यहाँ पर जो रिवाज शब्द देखिए ये है देशज शब्द, इसको आपने याद रखना है। बाकी यहाँ पर जो भी आपके तत्सम तद्भव देशज विदेशज हैं, ये किस आधार पर शब्दों का वर्गीकरण होता है, इसको भी आपने थोड़ा सा याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, वसुधा का पर्यायवाची नहीं है। तो वसुधा, जो वसुधा का मतलब धरती, धरती का मतलब भू, मेदिनी, वसुमती ये रहते हैं, तो धी इसका आंसर नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, श्रव्य काव्य के कितने भेद हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली सा देखना है, देखिए काव्य के जो भेदों से संबंधित प्रश्न पूछा गया है तो तीन भेद होते हैं इसके। अब ये कौन कौन से हैं इनके बारे में आपको जानना है। जैसे आपका एक दृश्य काव्य होता है, एक आपका श्रव्य काव्य होता है। दृश्य काव्य के अंतर्गत नाटक आता है, वैसे ही श्रव्य काव्य के अंतर्गत तीन चीजें आती हैं, वो कौन कौन सी हैं ये आप होमवर्क करके खुद से देखिए और यहाँ से आपको प्रश्न जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है देखना, ये तीनों बहुत ही आसान सी चीजें हैं। निम्न में से कौन रूपक का भेद नहीं है? तो यहाँ पर जो रूपक के कितने भेद हैं, पहले तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ये भी मैंने आपको पहले लेक्चर्स में बताए हुए हैं, जो इससे पहले हमने डिस्कस की हुई है वीडियोस देखना, वहां पर ये चीजें बताई हुई है। लेकिन एक बार फिर से अगर आपको नहीं पता तो रूपक के दस भेद हैं, उपरूपक के कितने भेद हैं ये आपने मुझे बताना है। तो यहाँ पर यह कह रहा है कि रूपक का भेद इनमें से कौन सा नहीं है। तो इसमें से जो प्रकरणिका है, देखिए ये नहीं है, उसकी जगह क्या होगा, सिंपली आपका प्रकरण होगा, ठीक है। इयमृग भी आता है, अंक भी आता है, व्यायोग भी आता है। इसके अलावा वीथी है, इसके अलावा नाटक है। नाटक जो है उप जो आपके रूपक हैं, रूपक के दस भेदों में से सबसे इंपॉर्टेंट जो माना जाता है वो नाटक को ही माना जाता है, जिसे हम रूपक भी या दश रूपक भी कहते हैं रूपकों को। ये याद रखना है आपको, देखना नाटक प्रकरण, ठीक है। भाण भी इसमें आ जाएगा आपका, ठीक है, उसको भी आपने याद रखना है। प्रहसन भी इसके अंतर्गत ही आता है हमारे रूपकों के भेदों में, ठीक है। ये चीज़ें आपको याद रख लेनी है। ढलान से उतरते हुए निबंध संग्रह किसका है? तो ये जो निबंध संग्रह है देखिए निर्मल वर्मा का, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखिए निर्मल वर्मा, इसको याद रख लीजिए आप। इनकी चाहे वो कहानियाँ हो, चाहे उपन्यास हो, चाहे नाट, नाटक तो इन्होंने नहीं लिखे, लेकिन इनके उपन्यास, इनके जो कहानी संग्रह है एंड निबंध, ये इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इनका यात्रा वृत्तांत भी आता है, उसको भी आपने जरूर याद रखना, जो चीड़ों पर चांदनी। मोहन राकेश कमलेश्वर, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है देखना, इनसे भी आप थोड़ा बहुत पढ़ के जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अरस्तु के अनुसार त्रासदी के कितने तत्व हैं? तो भारतीय काव्यशास्त्र से संबंधित प्रश्न आपको जरूर पूछे जाते हैं। अरस्तु ने तीन वेद, तीन आपके सिद्धांत दिए देखना, त्रासदी, विरेचन और अनुकरण का सिद्धांत। तो त्रासदी के अंतर्गत इसने क्या रखा था, छह इसके तत्व इसने बताए हैं एंड दुखांत नाटक को इसने महत्व दिया। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है देखना, इंपॉर्टेंट नाम है अरस्तु, ठीक है। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है और इसकी प्रसिद्ध जो रचना है पोइटिक्स, उससे भी आपको प्रश्न पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, संसद से सड़क तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो ये पहली चीज़ तो आपको याद रखना है, सुदामा पांडे धूमिल का काव्य संग्रह रहा है और इसका जो प्रकाशन वर्ष है देखिए ये है 1972। सुदामा पांडे धूमिल की सबसे इंपॉर्टेंट एक रचना आती है और देखना जिसका नाम क्या है, संसद से सड़क तक, कल सुनना मुझे और सुदामा पांडे का प्रजातंत्र। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये तीनों ही संग्रह, इन तीनों को आपने याद रख लेना है। एंड साथ ही साथ आपको ये भी बताना है कि इनको किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, किस काव्य संग्रह पर, तो ये आपको ध्यान रखना है इस वाले प्रश्न का भी। सारे के सारे प्रश्न मैं आपको नहीं बताऊंगा, तो आपने खुद भी क्या करना है, थोड़ा बहुत अपना काम एक बारी आज रात एक बार जरूर देख लीजिए इसको, बाकी कल आपका एग्जाम हो जाएगा, परसों सॉरी। कश्मीर सुषमा किस कवि की रचना है? तो डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, देखिए अगला भी। तो यहाँ पर कश्मीर सुषमा जो है ये श्रीधर पाठक की रचना रही है। एंड श्रीधर पाठक से आपको याद रखना है कि ये आपके जो आपका पहला कवि माना जाता है, इसको देखना स्वच्छंदतावाद का। एंड साथ ही साथ ये द्विवेदी युगीन प्रथम कवि भी रहे हैं, 1959 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। कश्मीर सुषमा, वनाष्टक वगैरह इनकी, देहरादून इनकी एक रचना और है, एकांतवासी योगी जो बड़ी इंपॉर्टेंट रचना है, उसको भी आपको याद रखना पड़ेगा। सुदामा पांडे धूमिल, अज्ञेय, भारतेंदु, सारे ही नाम इंपॉर्टेंट है, इन सब की रचनाएं आपको याद रखनी है, इनकी काव्यकृतियां खासकर, ठीक है, वहां से आपको जरूर प्रश्न पूछे जाएंगे देखना। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर, भक्तिकाल का समय कब से कब तक माना जाता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि 1375 से लेकर के 1700 विक्रमी संवत तक का जो समय रहा ये किस किसका माना जाता है, भक्तिकाल का माना जाता है। और जो आपका आदिकाल का रहेगा देखना, वो रहेगा आपका 1050 से लेकर के 1375 विक्रमी संवत तक, ठीक है। 1700 से 1719 तक का जो रहता है वो आपका रीतिकाल का आता है। 1900 से लेकर के उन्नीस सौ चौरासी तक विक्रमी संवत तक जो है आधुनिक काल। उन्नीस सौ चौरासी इसलिए क्योंकि ये यहाँ पर जितने भी ये जो समय दिया गया है देखिए विक्रमी संवत में, तो शुक्ल के अनुसार पूछा गया था, तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है आपको कि तेरह सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह सौ विक्रमी संवत। नेक्स्ट आता है यहाँ पर लहरों के राजहंस किसका नाटक है। तो एक चीज़ तो आपको क्लियर हो गई कि लहरों के राजहंस जो है वो किस विधा की रचना है, नाटक विधा की रचना है। और ये किसका नाटक है, ये है आपका जयशंकर सॉरी मोहन राकेश का नाटक। मोहन राकेश के तीन ही नाटक बहुत प्रसिद्ध हुए हैं देखना, जिनमें आपका आषाढ़ का एक दिन है, लहरों के राजहंस है और आधे अधूरे है। बड़ी इंपॉर्टेंट कृतियां हैं, इन तीनों को आपको याद रख लेना है, यहाँ से प्रश्न आपको पूछा जाएगा। इसके अलावा इसकी एकांकी भी रहे कुछ, जैसे अंडे के छिलके थी देखना, सिपाही की माँ थी, वो बड़ी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, उनको भी आपने जरूर याद रखना है। पैर तले की ज़मीन जो इनका अधूरा नाटक रह गया था, जिसको पूरा किया था कमलेश्वर ने, मोहन राकेश की ये कृतियाँ भी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पर जयशंकर प्रसाद ये एक ऐतिहासिक नाटककार के रूप में प्रसिद्ध है देखना, इसको भी याद रखना है आपको। इसका सज्जन हो गया, कल्याणी हो गया, है ना, उनको आपने याद रख लेना है। एंड uh, साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि इसके जो स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुवस्वामिनी बड़े इंपॉर्टेंट नाटक है, वहाँ से भी प्रश्न आपको पूछे जा सकते हैं। प्रायश्चित है, राजेश्री है, विशाख है, अजातशत्रु है, है ना, याद रखिए उन चीज़ों को भी। भारतेंदु से भी आपको याद रख लेने हैं देखना, इनके अनुदित और जो दूसरे नाटक हैं। यहाँ पर है बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं, तो इस प्रश्न को हर हर बार पूछा जाता है, मतलब ध्यान रखना है आपने, बिहारी सतसई से जरूर आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये मुक्तक काव्य है, ये भी ध्यान रखें। बिहारी जो है दोहों का बादशाह उसको कहा जाता है, ये चीज़ भी याद रखनी है। तो यहाँ पर सात सौ उन्नीस दोहे हैं इसमें टोटल, लेकिन अगर यहाँ पर जगन्नाथ दास रत्नाकर से पूछे जाएँ तो सात सौ तेरह हो जाएंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कितने माने थे, तो ये उन्होंने सात सौ मानी है इसकी संख्या लगभग। शुक्ल के अनुसार कितने हैं, सात सौ हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। सर्वमान्य मत क्या है, सात सौ उन्नीस है। सात सौ तेरह किसने मारे, माने जगन्नाथ दास रत्नाकर ने, जिन्होंने बिहारी सतसई पर सबसे प्रमाणिक टीका लिखी थी, ये भी आपको याद रखना है। नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास ही काल, अली कली ही सो बंधियो आगे कौन हवाल। यह पंक्ति बिहारी ने किस राजा के लिए लिखी थी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको याद रखना था देखना, यह जो कथन इन्होंने कहा था ये किसके लिए कहा था, जो राजा जयसिंह रहे थे, जब जयसिंह, ठीक है, इसके लिए उन्होंने कहा था ये, जब अपनी छोटी रानी पर वो बहुत ज़्यादा आसक्त हो गए थे अपने राजकाज को छोड़ के, ठीक है, तो ये ध्यान रखना है आपको। कलगी बाजरे की किसकी काव्यकृति है, तो ये है सुदाम, ये जो आपका सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की प्रसिद्ध रचना। अज्ञेय जो है आपके प्रयोगवाद के प्रवर्तक रहे हैं एंड साथ ही साथ इन्होंने जो आपके तार सप्तक का प्रकाशन किया और तार सप्तक के कवियों को उन्होंने राहों के अन्वेषी भी कहा था। ये वाला प्रश्न भी इससे इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। और ये इनकी कविता है देखना, काव्य संग्रह इनका ये नहीं रहा। धूमिल जो रहते हैं, धूमिल के आपको याद रखनी है संसद से सड़क तक, अकाल दर्शन इनकी एक इंपॉर्टेंट कविता है, उसको भी कई बार पूछा जाता है। एंड मोचीराम पटकथा इनकी लंबी कविता है, उसको भी आपको याद रखना है। लोकतंत्र शीर्षक से भी इन्होंने लिखा था एंड कुत्ता शीर्षक से भी इनकी एक कविता है, उसको भी आप जरूर याद रखें। केदारनाथ सिंह इनकी अकाल में सारस, ठीक है, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट रचना है देखना, जिस पर इनके साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। बाघ और टॉलस्टॉय, बाघ इनकी लंबी कविता है, टॉलस्टॉय भी लंबी कविताओं में शुमार है। लीलाधर जगूड़ी, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है देखना, इससे भी आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है, लेकिन ज़्यादातर आपको लीलाधर जगूड़ी से याद रखना है कि इनका नाटक जारी है एंड खबर का मुंह जुगाली से, खबरों की जुगाली, कुछ इस तरीके से एक रचना रहती है उनकी, उसको भी आपने याद रखना, सॉरी खबर का मुंह जो है विज्ञापन से ढका है, ठीक है, याद रखिए इस चीज़ को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना पर मिला था? तो ये मिला था कितनी नावों में कितनी बार नामक कृति पर। तो यहाँ पर एक चीज़ और भी ध्यान रखनी है कि केदार जो आपका अज्ञेय है इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है और वो किस रचना पर मिला है, वो कितनी नावों में कितनी बार पर नहीं, बल्कि जो दूसरी रचना आती है इनकी आंगन के पार द्वार, उस पर मिला था इन्हें साहित्य अकादमी, जबकि कितनी नावों में कितनी बार पर मिला इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है, ये भी याद रखना है। एंड सारी की सारी रचनाएं इनकी हैं। यहाँ पर ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि कौन सी रचना काव्य संग्रह नहीं है, तो कलगी बाजरे की यहाँ पर इनकी कविता है, ना कि काव्य संग्रह है, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से बाल मुकुंद गुप्त की रचना कौन सी है? तो बाल मुकुंद गुप्त की सबसे प्रसिद्ध रचना देखिए शुभ शंभू के चिट्ठे, ये हमने पहले भी डिस्कस किया था शायद। चिंतामणि शीर्षक से जो निबंध रखे गए हैं देखना, चिंतामणि भाग एक भाग दो के नाम से, तो ये रहेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल के। अतीत के चलचित्र किसकी रचना है? तो ये आपको याद रखना है महादेवी वर्मा की। फिर निराशा क्यों, ठलुआ क्लब, बाबू गुलाब राय वगैरह की रचना है देखिए, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी थी यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, शुक्ल का निबंध इनमें से कौन सा है? तो अभी मैंने ऊपर वाले प्रश्न में ही डिस्कस किया कि चिंतामणि जो इनका निबंध रहा है यही आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध है, ठीक है, इसको आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। अशोक के फूल, ये आपको हजारी प्रसाद द्विवेदी का है, अतीत के चलचित्र हमने इससे पहले ही देख लिया था। स्मृति रेखाएं, चलिए इसको आपने मुझे बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये वाली पंक्ति भी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, उत्साह निबंध के रचनाकार कौन है? तो उत्साह निबंध जो लिखा था ये लिखा था अध्यापक पूर्ण सिंह ने। इन्हें सरदार पूर्ण सिंह के नाम से भी जाना जाता है और ये द्विवेदी युगीन निबंधकारों की श्रेणी में शुमार रहे हैं। इससे पहले वाले लेक्चर में भी मैंने इनके बारे में जिक्र किया था, तो आपको ये चीज़ जरूर याद रखनी है, कौन कौन से इनके अन्य निबंध हैं, उन निबंधों को भी आपने एक बार जरूर देखना है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ये ललित निबंधकार रहे हैं, देखना, इनसे ये वाला प्रश्न भी कई बार आपको पूछा जाता है। तो अशोक के फूल, कुटज वगैरह वगैरह, विचार और वितर्क, ये इनकी इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं, इनको आप एक बार जरूर देखिए, यहाँ से प्रश्न रहता ही रहता है देखना, जो भी आपके ललित निबंधकार हैं। इसके अलावा अन्य दो तीन जो ललित निबंधकार जो बहुत फेमस हैं वो कौन कौन से थे, उनका नाम भी आप जो है पता कीजिए, अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में जाकर आप उसे भी छोड़ सकते हैं। बाकी यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल, इनकी बहुत ही है, जैसे कविता क्या है, एक बड़ी इंपॉर्टेंट इनकी रचना रही है जो चिंतामणि भाग में संकलित है। एंड साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि भाव और मनोविकार से संबंधित इनके और भी निबंध रहे हैं, तो उन्हें भी आप थोड़ा बहुत जाके देख सकते हैं। अलंकार को काव्य की आत्मा किसने घोषित किया था? ये छह संप्रदाय थे, ये मैंने आपको पहले भी बता दिए थे। देखिए यहाँ पर लगातार वैसे ही सिमिलर जैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो सबसे पहले भामा ने अलंकार संप्रदाय का प्रवर्तन किया और यही चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है कि अलंकार को इन्होंने ही काव्य की आत्मा घोषित किया है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आदिकाल की समय सीमा कब से कब तक थी, तो ये हमने पहले ही देख लिया, 1050 से लेकर के 1375 विक्रमी संवत तक। अगर पूछा जाए कि किसके अनुसार है ये, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये रहा है। बाकी नामकरण से संबंधित जो प्रश्न है वो भी आपको याद रखने हैं, आदिकाल को किसने क्या नाम दिया हुआ है।
फिर नेक्स्ट आता है यहाँ पर रानी केतकी की कहानी किसकी रचना है, तो ये है इंशाअल्लाह खां की रचना। ये जो चार नाम है देखना, चारों ही प्रारंभिक जो आचार्य रहे हैं जिन्होंने हिंदी में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया, इन चारों की रचनाएं बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रानी केतकी की कहानी, इसे उदयभान चरित के नाम से भी जाना जाता है। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है कि जो लल्लू लाल है उनकी जो रचना रही है वो रही है आपका प्रेम सागर, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसके अलावा लल्लू लाल ने लाल चंद्रिका शीर्षक से बिहारी सतसई की क्या लिखी थी, टीका भी लिखी थी। एंड साथ ही साथ याद रखना है आपको, देखिए सदासुख लाल, तो सदासुख लाल इन्हें नियाज के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने कहा था कि रस्मो रिवाज भाखा का दुनिया से उठ गया, और भाखा से मतलब था इनका जो संस्कृतनिष्ठ हिंदी रही, ठीक है, उसको भी याद रखना है। एंड साथ ही साथ सदासुख लाल से आपको एक चीज़ और देखनी है कि इनकी जो रचना रही है वो इनके नाम से ही शुरुआत होती है उसकी, सुख सागर शीर्षक से इन्होंने एक कृति लिखी है, ठीक है। सदल मिश्र, इनका इनकी जो रचना रही है नासिकेतोपाख्यान, जिसका अन्य नाम है चंद्रावली, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। यम और नचिकेता की पृष्ठभूमि पर आधारित इनकी ये कहानी रही है, ये कहानी नहीं सॉरी ये रचना रही है, ये भी आपको याद रखना है जो सदल मिश्र की नासिकेतोपाख्यान या फिर चंद्रावली रही है। तो रानी केतकी की कहानी इंशाअल्लाह खां, ध्यान रखना इस प्रश्न का आंसर। चलिए नेक्स्ट आता है, हिंदी साहित्य में नाटकों का वास्तविक आरंभ किस काल से हुआ है? तो नाटक हम सब लोग जानते हैं कि नाटकों की शुरुआत हो गई थी आपके भारतेंदु युग से ही, ठीक है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा भी था, देखिए बड़ी विलक्षण बात है कि हिंदी में गद्य की शुरुआत किससे हुई है, नाटकों से हुई है। तो सबसे पहले नाटक विधा आती है देखना, फिर आपके जो ये निबंध आ जाता है, निबंधों, लेकिन उससे पहले उपन्यास भी आ गया था, ठीक है। उपन्यास के बाद निबंध रहेगा, निबंध के बाद आपकी फिर कहानी उन्नीस सौ में रहेगी। कहानी की शुरुआत द्विवेदी युग से, से हुई थी देखना, जो किशोरीलाल गोस्वामी की कहानी इंदुमती थी उन्नीस सौ में प्रकाशित हुई थी, उसको आपने याद रखना है। वहां से हम मानते हैं कि हिंदी कहानी की शुरुआत हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आता है, प्रेम की पीर का प्रचारक कवि किसे कहा जाता है? तो ये जो भक्ति काल के जो चार स्तंभ रहे हैं उनमें से जो जायसी है देखिए, इसको कहा जाता है प्रेम की पीर का कवि। और जिसकी जो प्रसिद्ध रचना रही है पद्मावत, उसका जो एक सर्ग आता है देखना नागमती वियोग खंड, उसमें जो है प्रेम की पीड़ा का जो रूप है वो बताया गया है और इसीलिए इसे हिंदी साहित्य में अनुपम निधि के नाम से भी जाना जाता है। उसको आपने जरूर याद रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कृति है। निर्गुण भक्ति शाखा में निम्न में से किसे माना जाता है? तो निर्गुण भक्ति के अंतर्गत जो चीजें आती हैं यहाँ पर आपको याद रखना है किसे माना जाता है। तो आपका संत काव्य जो है ये किस में आता है? निर्गुण धारा के अंतर्गत आता है। और संत काव्य के ऊपर प्रभाव किसका पड़ा है? जो आदिकालीन साहित्य रहा, नाथ साहित्य का प्रभाव ही इसके ऊपर रहा है, ये चीज याद रखना है। जब जबकि कृष्ण काव्य और राम काव्य जो है ये किसके अंतर्गत आता है? ये भक्ति काल के अंतर्गत आता है। इस चीज को आपने थोड़ा सा याद रख लेना है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर है, देखिए पद्मावत किस सूफी कवि की रचना है? तो इसको बताने की जरूरत ही नहीं है, यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बता दिया। पद्मावत जो है ये जायसी की रचना रहेगी। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है यहाँ पर जो आपका ये मंजन है, मंजन की मधुमालती थी, कुतुबन का जो आपकी मृगावती और उस्मान का चित्रावली, ये रचनाएं भी आपको कई बार पूछी जाती हैं, देखना इनको याद रख लीजिए।
जायसी की जो पद्मावत रही है, पद्मावत में जो जितने भी पात्र हैं वो किसी न किसी चीज़ के ज़रूर प्रतीक रहे हैं, तो वहाँ से भी आपको याद रखना है। एंड साथ ही साथ मंझन की मधुमालती रही है, मधुमालती का जो नायक है वो कौन सा था, ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, ये डिस्कस हमने किए हुए हैं, इनको आपने देखना है। उस्मान ने जो चित्रावली लिखी देखना, उसमें जो नेपाल के राजकुमार हैं सुजान, उनकी जो उनका जो चित्रण इसमें किया गया है, ये चीज़ भी आपने ज़रूर याद रख लेनी है। कुतुबन मृगावती, मृगावती को किसने माना था पहली रचना, ये भी आपको याद रखना है, ये शुक्ल ने माना था। ठीक है, सिद्धों ने किस भाषा में रचना की है? तो सिद्धों ने जो भाषा रखी थी देखना, संधा भाषा। संधा भाषा का मतलब क्या था? अंत साधनात्मक अनुभूतियों की भाषा। और ये नामकरण किसने किया था? मुनि दत्त और अद्वय वज्र, दो नाम रहे हैं। इन्होंने क्या किया? अपभ्रंश में संधा भाषा का जो प्रयोग जो है सिद्ध साहित्य के अंतर्गत आता है। बाकी जो भाषाएं रही ये बाद में रही, प्रसिद्ध प्रसिद्ध ये बाद में हुई, लेकिन पहले प्रधानता जो है इसकी ही थी। घनानंद किस बादशाह के मीर मुंशी थे? बहुत ही आसान सा प्रश्न है, देखिए बार बार इसके बारे में पूछा जाता है। तो घनानंद जो दरबार में रहे, ये रहे मोहम्मद शाह रंगीला के दरबार में मीर मुंशी, और इनके गुरु का नाम था वृंदावन देव, वो नाम भी जरूर याद रखना है आपने। एंड प्रेमिका थी सुजान, वहां से भी प्रश्न पूछा जाता है। एंड साथ ही साथ याद रखना है कि जीवन का अंतिम समय कहाँ पर ये वृंदावन चले गए थे और यहीं पर ये वैष्णव धर्म में, वैष्णव संप्रदाय में लीन हो गए थे, जो आपका निम्बार्क संप्रदाय था। ठीक है, उसको याद रख लेना है आपने। एंड साथ ही साथ उषा प्रियंवदा विरचित कहानी कौन सी है? तो वापसी कहानी उषा प्रियंवदा की है। नीचे की कहानी है किसकी है? बहुत ही सिंपल सी कहानियां देखना, इनको आप एक बार जरूर देखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये सारी की सारी कहानियां, यहाँ से प्रश्न आपको जरूर पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, दरियाई घोड़ा के लेखक कौन रहे हैं? तो दरियाई घोड़ा जो रही है ये उदय प्रकाश की रचना रही है। ठीक है, इसको भी आपने याद रखना है, देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट कृति है दरियाई घोड़ा। नेक्स्ट आता है निहार, रश्मि, नीरजा इत्यादि किस विधा की रचनाएं रही हैं? तो ये काव्य की विधाएं हैं और किसकी हैं? ये महादेवी वर्मा की हैं। देखना ये वाला प्रश्न भी आपको जरूर याद रखना है। और महादेवी वर्मा की सबसे इंपॉर्टेंट कृति जो रहेगी वो रहेगी यामा, जिस पर इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार से भी नवाजा गया था उन्हें। ठीक है, और यामा में यही जो निहार, रश्मि, नीरजा, दीपशिखा जो रही हैं, इन्हीं को ही उसमें संकलित किया गया, मतलब इनके जो श्रेष्ठ गीत हैं वो यामा के अंतर्गत रखे गए हैं, हालांकि कोई अलग से उन्होंने नहीं लिखा था। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रख लेनी है आपको। दिनकर की प्रथम रचना कौन सी है? तो यहाँ पर कॉम हो गया, इसको ठीक कर लीजिए आप। दिनकर की जो प्रथम रचना मानी जाती है देखना वो रहेगा आपका रेणुका। ठीक है, याद रखिए इसको, ये भी इंपॉर्टेंट है। एंड साथ ही साथ आपको जितनी भी यहाँ पर रचनाएं रखी गई हैं ये सब की सब क्या है, ये रामधारी सिंह दिनकर की ही रचनाएं रही हैं। प्रिय प्रवास किसका काव्य संग्रह है? तो प्रिय प्रवास जो है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना है और ये 1914 की कृति है देखना। एंड ये खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी रहा है। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है कि जो सुदामा पांडे धूमिल रहे, इनकी मैंने पहले भी बता दी। अज्ञेय की इंपॉर्टेंट है देखना, चिंता सबसे पहली थी इनकी। ठीक है, एंड जो आपका लीलाधर जगूड़ी, इनसे भी हमने पहले ही देख लिया कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट नाम हैं। ओके, नेक्स्ट आता है यहाँ पर कौन सा शब्द जो है वो शुद्ध है। ये शुद्ध अशुद्ध जो शब्द हैं ये आपको जरूर आते हैं। देखिए उज्जवल, दोनों जगह क्या होंगे आपके आधे हो जाएंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग जो है इसको ठीक करते हैं तो ये यहाँ पर नहीं होगा, देखना उज्जवल जो है इस तरीके से हो जाएगा, उत धन ज्वल, उज्जवल, ठीक है। मतवाला पत्र का संपादन किसने किया था? तो नाम से ही निराला, इसी के नाम के आधार पर इनका नाम क्या रहा, निराला रहा। और ये एक तरीके से हास्य और व्यंग्यात्मक जो कवि ये आ, आपका पत्रिका रही है, इंपॉर्टेंट है देखना, इसको भी आप जरूर याद रखें। महादेवी वर्मा को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? महादेवी वर्मा, अभी मैंने ऊपर थोड़ी देर पहले आपको बताया कि यामा पर इन्हें कौन सा पुरस्कार मिला, ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है देखना ये वाला प्रश्न भी। एंड साथ ही साथ याद रखना है आपको, देखिए अगला प्रश्न है, चोखे चौपदे तथा चुभते चौपदे मुहावरे नुमा भाषा में लिखे गए हैं, देखना ये ये भी आपको याद रखना है। और किसने लिखे थे? अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध ने। हरिऔध की चोखे चौपदे चुभते चौपदे। इसके अलावा रसकलश शीर्षक से इनकी एक इंपॉर्टेंट रचना रही है, उसको भी आप जरूर याद रखें। एंड साथ ही साथ याद रखना है प्रिय प्रवास जो इनकी इंपॉर्टेंट कृति रही है, वैदेही वनवास एक रचना आती है, पारिजात शीर्षक से भी इनका एक प्रबंध काव्य रहा है। तो तीन इनके प्रबंध काव्य आते हैं, प्रिय प्रवास, पारिजात और वैदेही वनवास। इन सबको आपने थोड़ा सा याद रखना है। अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिन्हें आधुनिक युग का सूरदास भी कहा गया है गणपति चंद्रगुप्त के द्वारा, और हिंदी का प्रथम आधुनिक काल का महाकवि भी हरिऔध को ही कहा जाता है, ये चीज़ भी आपने याद रख लेनी है। जयशंकर प्रसाद पंत और महादेवी वर्मा छायावाद के जो तीन ये स्तंभ हैं, इसके अलावा चौथा जो निराला है, उन चारों नामों को भी आप थोड़ा बहुत जरूर देखें, उनकी रचनाओं को एक बार पेपर में जाने से पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए भक्तिकाल का नेतृत्व समाज के किस वर्ग ने किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत ही आसान सा प्रश्न है। देखिए जितने भी आपके भक्तिकालीन कवि रहे हैं, चाहे वो आपका कबीर हो, सूर हो, तुलसी हो, जायसी हो, है ना, भक्ति के जो चार स्तंभ रहे, ये क्या है, निम्न जाति से थे। रैदास क्या था, जाति के चमार थे तो निम्न जाति के ही थे, ठीक है। बाकी जो अन्य नाम रहे हैं देखना, वो भी कहीं ना कहीं निम्न श्रेणी के, जैसे आपका नामदेव रहा है, दर्जी था, ठीक है, तो कुछ एक बढ़ई हो गए, कुछ एक जो आपके जुलाहे हो गए, ठीक है। इस तरीके से आप देखेंगे कि समाज का जो बिल्कुल निम्न तबका था उसने ही क्या किया, उसने ही इस भक्ति काल का नेतृत्व किया है। तो आपको ये प्रश्न बिल्कुल आसान से आसानी से ठीक कर देना है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए, जो आदिकालीन चारण तथा भाट कवियों ने किस भाषा में रचनाएं की हैं। आदिकाल के बारे में एक बार फिर से यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, तो यहाँ पर आएगा राजस्थानी मिश्रित जो अपभ्रंश रही है, देखिए जिसे हम डिंगल कहते हैं, ठीक है। एंड साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि जो आपका राजस्थानी और ब्रज अगर आ जाता है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगी आपकी डिंगल पिंगल, इसमें वैसे दोनों चीज़ें ही समाहित हो जाएंगी। यही चीज़ आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है कि आदिकालीन कवियों की यही भाषा शैली रही है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर अष्टछाप के कवियों में सबसे कनिष्ठ कवि कौन थे। कनिष्ठ का मतलब वो सबसे छोटे कवि कौन थे, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो आपका सबसे बड़े तो कुंभन दास थे, सबसे छोटा जो है नंददास था। सूरदास जो किस चीज़ के लिए जाने जाते हैं? सूरदास जो वात्सल्य रस के सम्राट कहे जाते हैं। परमानंद दास जो है सूर के बाद इसने जो कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन अगर सबसे ज़्यादा किसी ने किया है अष्टछापी कवियों में, तो आपको याद रखना है ये परमानंद दास ने ही किया है, जिसने बाल लीला के पद सूर के बाद सबसे ज़्यादा किसने लिखे हैं? परमानंद दास ने लिखे थे। कुंभन दास इनमें सबसे बड़े थे और गृहस्थ ये थे। और इनकी एक पंक्ति आती है बड़ी इंपॉर्टेंट देखना, जब इन्हें अकबर ने बुलाया था फतेहपुर सीकरी, तो इन्होंने एक पंक्ति कही थी, कुंभन संतन को कहा सीकरी सो काम, आवत जावत पन्हैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम। ये वाली पंक्ति बड़ी इंपॉर्टेंट है देखना, इसको आपने जरूर याद रख लेना है, ठीक है। तो यही आपको याद रखना है इनमें से। सूरदास को अष्टछाप का जहाज भी कहा जाता था, ये किसने कहा था ये आपने बताना है मुझे, ठीक है। अष्टछाप की कवि कौन कौन से हैं ये वाला प्रश्न भी जरूर रहता है देखना। एंड अष्टछाप की स्थापना किस वर्ष हुई थी ये भी आपको याद रखना है। किस मंदिर में अष्टछाप के जो लेखक थे ये उपासना करते थे, ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। पचपन खंबे लाल दीवारें उपन्यास किसने लिखा था? तो ये जो उपन्यास है देखिए ये है आपका उषा प्रियंवदा का, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट कृतियां हैं देखना उषा प्रियंवदा की। यहाँ पर मन्नू भंडारी, इनका महाभोज, आपका बंटी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दो उपन्यास इनके, वो भी आपको याद रखने हैं देखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचनाएं हैं। मन्नू भंडारी को पूछा जाता है जरूर, ठीक है। उषा प्रियंवदा, पचपन खंबे लाल दीवारें, रुकोगे नहीं राधिका, ये इनकी और रचना रही है। एंड इसके अलावा शेष स्मृति शीर्षक से, ठीक है, उससे भी आप ज़रूर याद रखें, ठीक है। फिर इसके अलावा यहाँ पर अगला जो नाम है देखिए, चाहे आपका प्रेमचंद है, प्रेमचंद के तो बहुत सारे उपन्यास हैं, जितने भी उपन्यास हैं इनका अधूरा उपन्यास आपको पता होना चाहिए, इनका प्रसिद्धि का आधार है, आधारभूत किसको माना जाता है, तो आपको गोदान का याद रखना है, गबन के बारे में याद रखना है, ठीक है, निर्मला के बारे में आपको थोड़ा सा याद रख लेना है प्रेमचंद की रचनाओं से। एंड साथ ही साथ इनका जो रंगभूमि है वो भी इंपॉर्टेंट रचना है, देखा देखना उसको भी याद रखें। सेवा सदन जो वैश्य जीवन पर आधारित है उसे भी देखें आप। निर्मल वर्मा, वे दिन लालटेन की छत इत्यादि, एक चिथड़ा सुख, अंतिम अरण्य वगैरह वगैरह, ये इनके प्रसिद्ध उपन्यासिक कृतियां हैं, उनको भी आपको एक बार जरूर देखना है। खोदा पहाड़ निकली चूहिया मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इसका मतलब होता है कि जब हम ज़्यादा परिश्रम करते हैं लेकिन उसका लाभ हमें बहुत कम मिलता है, इसे ही क्या कहा जाता है, खोदा पहाड़ निकली चूहिया। तो मुहावरे से संबंधित प्रश्न उनको भी साथ साथ में आपको देखते रहना है, देखना, ऐसे प्रश्न आपको जरूर पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, मैथिली शरण गुप्त की कौन सी रचना रामकथा पर आधारित रही है? तो देखिए मैथिली शरण गुप्त की जो रामकथा पर आधारित है ये साकेत है, और साकेत में उर्मिला को केंद्र में रखा गया है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। जो उर्मिला जो लक्ष्मण की धर्मपत्नी थी। एंड साकेत का सबसे मार्मिक पक्ष कौन सा है, कौन सा सर्ग है, मतलब ये चीज़ भी आपने मुझे बताना है कि सबसे मार्मिक सर्ग जो है वो किस सर्ग को जाना जाता है। एंड साकेत में टोटल कितने सर्ग हैं, बारह सर्ग हैं, ये चीज़ भी आपने ध्यान रख लेनी है। यशोधरा, इसमें तो यशोधरा का ही चित्रण है, यशोधरा जो पत्नी रही किसकी, जो आपके ये सिद्धार्थ थे जिनको बाद में जब इनकी एक पंक्ति भी आती है यशोधरा की, देखना कि जो आपका सखी वे मुझसे क्या कर जाते वाली पंक्ति, बड़ी प्रसिद्ध पंक्ति हैं। भारत भारती, इसमें जो भारत की दुर्दशा या फिर भारत के अतीत, वर्तमान और जो आपका भविष्य खंड है, इन तीनों चीज़ों को इसमें बताने की कोशिश की गई है। जयद्रथ वध जो है ये इनका खंड काव्य है जो किस पर आधारित है, जो महाभारत की कथा पर आधारित रही है। एंड मैथिली शरण गुप्त से ये याद रखना है कि इसने द्विवेदी युग में सबसे ज़्यादा प्रबंध काव्य लिखे हैं, ठीक है, इस चीज़ को भी आप याद रखें और ये सामंजस्यवादी कवि भी कहे जाते हैं। रचना की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं, तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि रचना की दृष्टि से तीन भेद हैं। इसके कौन कौन से भेद हैं तो आप, आपको देखना है। सरल वाक्य है, सरल के बाद आपका संयुक्त आता है, फिर आपका मिश्र वाक्य आ जाते हैं। तो इन चीज़ों को भी आपने ध्यान रख लेना है। और वाक्य में जो दो चीज़ें रहती है देखना, वाक्य के अंग में आपको एक विधेय है और दूसरा आपका उद्देश्य रहता है, ठीक है, इन चीज़ों को आपने ज़रूर याद रखना है। हिमाचल प्रदेश से हिंदी साहित्य के आदिकाल का प्रथम कवि किसे स्वीकार किया गया है? देखिए यहाँ पर जो आपके सिद्धों में आता है देखना, जो आपका ये नाथों में सॉरी चरपटनाथ थे, इनको क्या कहा जाता है कि ये सबसे पहले कवि रहे हैं। इनका संबंध हिमाचल प्रदेश के जिला चंबा एंड कांगड़ा दोनों से रहा है। और साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि हिमाचल प्रदेश के कौन कौन से प्रसिद्ध लेखक रहे हैं जिनका संबंध हिमाचल प्रदेश से था एंड जो हिंदी साहित्य में बड़ा नाम हुए हैं, ठीक है। तो याद रखना है आपको उनको, जो भी नाम होंगे, चाहे वो चंद्रधर शर्मा गुलेरी का हो जाए हो, हो गया, यशपाल का हो, चरपटनाथ का हो, या फिर आपके जो अन्य नाम रहे हैं, शांता कुमार का नाम आप ले सकते हैं, एस आर हरनोट का नाम आप ले सकते हैं, निर्मल वर्मा वगैरह वगैरह, जितने भी नाम है देखना उन सबको आप थोड़ा सा एक बार ज़रूर देखें। निमंत्रण किस प्रकार का पत्र है? देखिए जब हम निमंत्रण किसी को भेजते हैं तो वैसे तो पत्र एक तरीके से औपचारिक ही होता है, लेकिन निमंत्रण में हम कुछ भी अपनी चीज़ें उसमें ऐड कर लेते हैं कि आप देख, कई बार हम देखते हैं कि बच्चों की लाइनें भी डाल देते हैं उसमें कि हमारे मामू वगैरह की शादी में ज़रूर आना, इस तरीके की जो चीज़ें हम लिख देते हैं। तो कहीं ना कहीं आपका जो निमंत्रण पत्र रहता है वो औपचारिक नहीं ना होके अनौपचारिक तरीके से रहता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाला शब्द क्या कहलाता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं कि ये काव्य के लिए कहा जाता है। काव्य का मतलब होता है साहित्य, और ये रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, ये एक पंक्ति आती है देखना जो आपके संस्कृत के आचार्य रहे हैं जिनका नाम था पंडित राज जगन्नाथ, और उनकी जो प्रसिद्ध रचना थी रस गंगाधर, उसमें इन्होंने ये पंक्ति कही है। रमणीय का, रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाला शब्द ही क्या कहलाता है? काव्य कहलाता है। ये चीज़ आपको जरूर याद रख लेनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए रीति का अर्थ क्या है? तो रीति से संबंध मतलब सिंपल सी चीज़ है देखना, रीति का मतलब होता है आपका प्रणाली या पद्धति, मतलब एक तरीका जिसको आप कह सकते हैं, एक मार्ग भी आपको कहा जा सकता है, ठीक है। तो ये रहेगा आपका रीति से अभिप्राय। रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किसने किया था? तो ये वामन ने माना था, एंड इन्होंने ही सबसे पहले काव्य की आत्मा का सवाल भी उठाया था और रीति को उन्होंने काव्य की आत्मा माना है। ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। एंड रीति की संख्या भी उन्होंने तीन तक बढ़ाई थी, याद रखना है आपको। उससे पहले रीति को क्या कहा जाता था? मार्ग कहा जाता था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर लिखा गया है, देखिए शब्द और अर्थ शब्द और अर्थ भाव क्या कहलाता है? तो देखिए शब्द और अर्थ भी आपका क्या बनता है, काव्य कहलाता है। ये आपके भामा रहे हैं, उन्होंने एक पंक्ति कही थी शब्दार्थो सहितो काव्यम। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है देखना, ये वाली पंक्ति बहुत बार पूछी गई है, यहाँ पर इसका हिंदी रूपांतरण करके पूछा गया है, तो सिंपल सी चीज़ आपको ये भी याद रख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आखिरी प्रश्न है आज का ये, जहां पर लिखा गया है देखिए मतवाला साप्ताहिक किसकी प्रेरणा और पैसे से चलता था। एक चीज तो तय होगी यहाँ पर, मतवाला पत्रिका किस प्रकार की रही है, साप्ताहिक पत्रिका रही है, और ये प्रेरणा किसकी मिली इसको, है ना, और पैसे, तो सेठ महादेव प्रसाद। तो इनसे आपको ये ध्यान रखना था कि इनकी प्रेरणा में इसको लिखा गया था, और पहले भी मैंने आपको बता दिया कि व्यंग्यात्मक ये रही है, एंड साथ ही साथ निराला का संबंध इसी से रहा और इसी पत्रिका के आधार पर ही इन्हें निराला नाम मिला। ठीक है, ये चीज़ भी आपको याद रख लेनी है। तो ये थे आज के 50 प्रश्न। I hope कि इन 50 प्रश्नों से आपने लगभग लगभग 50 और भी नए प्रश्न बनाए होंगे, एंड आपके जो भी क्वेरीज वगैरह, जो भी डाउट्स वगैरह रहे होंगे वो ज़रूर दूर हुए होंगे। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, नहीं तो हम आपको ऐसे ही मिलते रहेंगे स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।